चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग प्रश्नावली दो दशमलव दो के question no 1 को सॉल्व करते हैं। देखिए question no 1 क्या कह रहा है। question no 1 कह रहा है निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए और शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। तो यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चंस दिए गए हैं, इन द्विघात बहुपद दिए गए हैं। ये जो द्विघात बहुपद हमें दिए गए हैं, हमें इनके शून्यांक निकालने हैं और इनके शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच में जो संबंध है उसके सत्यता की जांच करनी है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो क्या है हमारे पास, x square minus two x minus eight है। तो इसको हम लोग शून्य, इसके शून्यांक निकालने के लिए क्या करेंगे, इस द्विघात बहुपद को हम लोग जीरो के इक्वल दिखा देंगे। इसको आप जीरो के इक्वल लिख दीजिए और इसको किस विधि से सॉल्व करेंगे हम लोग, गुणनखंड विधि से इसको हल कर दीजिए। ठीक है, इसको हम लोग गुणनखंड विधि से हल करेंगे। चलिए इसके आप लोग गुणनखंड कर दीजिए। तो इसका गुणनखंड क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पे एट है तो चार दूनी आठ, इस तरीके से पहाड़ा पढ़िए, इस तरीके से इसके फैक्टर करिए ताकि हमारे पास जोड़ने घटाने के बाद टू एक्स आना चाहिए। ठीक है, तो हमने इसका टेबल पढ़ा चार दूनी आठ। अब अगर हम चार में से दो घटा देंगे तो हमारे पास दो आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कर दीजिए, अब माइनस में लेकर के आना है, बड़ी वाली संख्या को माइनस में कर दीजिए, प्लस में two x minus eight is equal to zero. अब यहाँ से देखिए, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे फोर एक्स है, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, एक्स को कॉमन कर सकते हैं। तो एक्स कॉमन कर लीजिए, क्या हो जाएगा, एक्स माइनस फोर। अब इसमें से कुछ ऐसा हम कॉमन करते हैं ताकि यहाँ पे जो ब्रैकेट के अंदर आया है यहाँ पर भी वही ब्रैकेट के अंदर आए। तो इसलिए यहाँ पे हम टू निकालेंगे और जैसे यहाँ से हम टू कॉमन करेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स, और यहाँ पे क्या बचेगा, टू कॉमन कर लिया तो फोर, तो वही आ गया। यहाँ पे लिख दीजिए इक्वल टू जीरो। अब देखिए इसमें और इसमें कॉमन क्या है, एक्स माइनस फोर कॉमन है, तो एक्स माइनस फोर को कॉमन कर लीजिए और उसके बाद हमारे पास बच क्या रहा है, एक्स प्लस टू बच रहा है, तो इसको एक्स प्लस टू कुछ इस तरीके से लिख दीजिए और क्या हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। अब क्या हो जाएगा, अगर एक्स माइनस चार इज इक्वल टू जीरो है तो क्या हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू चार आ गया। फिर अगर x plus two is equal to zero है तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, इस प्लस टू को इधर लेकर के जाइए तो हो जाएगा माइनस टू। इस तरीके से हमारे पास x is equal to चार और x is equal to क्या आ गया है, माइनस दो। ये है क्या, ये शून्यांक है। क्या है? शून्यांक है। अगर आपको शून्यांक क्या है तथा इनके गुणांकों के बीच में क्या संबंध है, एक कॉन्सेप्ट ना समझ में आ रहा हो तो इसके पहले हमारी एक क्लास हो चुकी है, कॉन्सेप्ट ऑफ पॉलिनोमियल है, कॉन्सेप्ट ऑफ बहुपद की क्लास है, इसको आप लोग जरूर देखिएगा। इसको देखने के बाद सारी चीज़ें आपकी समझ में आ जाएंगी। तो चलिए इस तरीके से यहाँ पे क्या आ गया, x equal to four, x equal to minus two. ये है क्या? ये हमारे शून्यांक हैं। हमें शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच में संबंध दिखाना है। तो इसके जो शून्यांक हैं, एक को हम लोग अल्फा मान लेते हैं तो अल्फा इक्वल टू चार लिख लीजिए, और दूसरे को हम लोग बीटा ले लेते हैं तो बीटा इक्वल टू क्या हो गया, माइनस टू हो गया। चलिए अब हम लोग शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच में संबंध निकालते हैं। चलिए लिखिए, शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच में संबंध, गुणांकों के बीच संबंध। की जांच करनी है हमें। अब देखिए ए हमारे पास ये जो बहुपद है इसकी तुलना हम किससे करते हैं, यहाँ पे लिख लीजिए, जैसे x square minus two x minus eight की तुलना किससे करेंगे, A x square plus B x plus C से इसकी तुलना करेंगे। और तुलना करने पर हमें क्या मिलेगा, देखिए यहाँ से इसकी तुलना करेंगे तो यहाँ पे वन एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे माइनस टू एक्स है, माइनस एट है। तो यहाँ पे अगर हम तुलना करें तो यहाँ हमारे पास ए इक्वल टू क्या मिलेगा, हमको मिलेगा ए इक्वल टू वन और बी इक्वल टू क्या मिल जाएगा, बी का कोफिशिएंट क्या है यहाँ पे माइनस टू, तो b equal to minus two हो जाएगा और सी इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस एट। तो इस तरीके से हमने इसकी तुलना करी। अब हम शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच संबंध हम की जांच हमें करनी है। तो हम लोग सबसे पहले क्या लिख लेंगे, हम लोग लिखते हैं कि जो हमारे शून्यांक हैं, जो हमारे शून्यांक हैं, शून्यांकों का योगफल क्या होता है। तो यहाँ पे शून्यांक दिया है, ए है शून्यांक, तो इसका योगफल क्या हो जाएगा, लिख लीजिए। शून्यांक क्या है, अल्फा बीटा, और अल्फा बीटा का योग क्या होगा, अल्फा प्लस बीटा। और हम लोग एक संबंध जानते हैं कि अगर हमारे पास इस तरीके से बहुपद है, द्विघात बहुपद है, तो इसके जो शून्यांक होते हैं इसका योग हम लोग कैसे निकालते हैं, इसके योग का फॉर्मूला होता है हमारा minus b upon a. A b क्या है, एक्स का कोफिशिएंट होता है, और ए क्या होता है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है। तो यहाँ पे अल्फा बीटा की वैल्यू रख दीजिए, तो अल्फा हमारे पास फोर है तो अल्फा की वैल्यू फोर रख दीजिए, बीटा हमारे पास माइनस दो है तो बीटा की वैल्यू माइनस दो रख दीजिए, इज इक्वल टू। अब यहाँ से देखिए बी, बी की वैल्यू क्या है, माइनस टू है, एक माइनस पहले से ही है तो यहाँ पे बी की वैल्यू रख दीजिए, अपॉन में ए, तो ए है क्या, वन है, यहाँ पे वन लिख दीजिए। अब चार प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो चार माइनस दो, अब यहाँ पे माइनस अंदर जाएगा, माइनस माइनस का मल्टीप्लिकेशन प्लस हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस टू अपॉन में वन। अब यहाँ से देखिए four minus two is equal to क्या हो जाएगा, टू, और हमारे पास क्या आ गया, टू is equal to to आ गया, टू is equal to to आ गया। तो क्या देख रहे हैं आप लोग कि जो हमारा मूलों का, जो हमारा शून्यांक है, जो हमारे शून्यांक थे, जो शून्यांकों का योग था और जो शून्यांकों का योग हम लोग इस बहुपद की मदद से निकालते हैं, उसका योग कैसे आ रहा, बराबर आ रहा। चलिए हम लोग शून्यांकों के मल्टीप्लिकेशन की बात कर लेते हैं। अब जैसे हमारे पास शून्यांक अल्फा बीटा है तो इनका गुणनफल क्या होगा, शून्यांकों के गुणनफल की हम लोग जांच कर लेते हैं। तो शून्यांकों का गुणनफल क्या हो जाएगा, अब ये जो शून्यांक है इनका गुणनफल ले लीजिए, अल्फा गुणे बीटा इज इक्वल टू हो जाएगा। अब इसकी तुलना करिए इससे, देखिए तो यहाँ पे हमारे पास हमने जब इसकी तुलना इससे करी तो ए बी और सी की वैल्यू हमारे पास पता ही है, तो जो शून्यांकों का गुणनफल क्या होता है, सी अपॉन ए। अब यहाँ से अल्फा बीटा की वैल्यू रखिए, alpha is equal to four है और beta is equal to minus two है, तो फोर को मल्टीप्लाई कर दीजिए माइनस टू से, हमने अल्फा बीटा की वैल्यू रख दी। अब यहाँ से बहुपद से सी की वैल्यू क्या है, माइनस एट है, तो यहाँ से माइनस एट ले लीजिए, माइनस एट ले लीजिए, और यहाँ से ए की वैल्यू क्या है, वन, तो वन रख दीजिए। यहाँ से आप क्या देख रहे हैं, चार को माइनस दो से मल्टीप्लाई करिए तो माइनस एट, और हमारे पास क्या आ गया, minus eight is equal to minus eight. तो इस तरीके से हमने क्या देखा कि जो हमारा रिलेशन है, जो हमारा रिलेशन है वो क्या है, करेक्ट है। तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं।
चलिए हम लोग नेक्स्ट सॉल्व करते हैं। यहाँ से अपने दोनों स्थितियों में क्या देखा, पहली स्थिति हमारे पास क्या थी, शून्यांकों का योग, और दूसरी स्थिति में हमारी क्या थी, शून्यांकों का गुणनफल। और इन दोनों स्थितियों से जो संबंध क्या है, सत्य है। लिख लीजिए, इन दोनों स्थितियों से स्थितियों से संबंध क्या है, सत्य है। चलिए हम लोग नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है इसका सेकंड क्वेश्चन, तो इसके सॉल्यूशन को हम लोग देखते हैं। इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, तो है क्या, four S square minus four S plus one. अब यहाँ पे ये एस स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है, एस स्क्वायर को कोफिशिएंट को इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए कांस्टेंट टर्म से, क्या हो जाएगा, चार एक के चार। अब इस चार का फैक्टर आप इस तरीके से निकालिए कि जोड़ने या घटाने पर हमारे, जोड़ने या घटाने के बाद हमारे पास क्या आना चाहिए, जोड़ने या घटाने के बाद हमारे पास फोर आना चाहिए, ठीक है, फोर आना चाहिए। तो इसको हम लोग ब्रेक करते हैं, देखिए क्या हो जाएगा। गुणनखंड विधि से हम लोग सॉल्व करेंगे। फोर एस स्क्वायर है, अगर हम लोग दो दूनी चार कर दें, क्या कर दें, दो दूनी चार, यानी कि माइनस दो एस को मल्टीप्लाई कर दें दो एस से, तो हमारे पास चार हो जाएगा। माइनस दो गुणे माइनस दो कर देंगे प्लस फोर हो जाएगा, और माइनस दो एस माइनस दो एस माइनस फोर एस हो जाएगा। तो करेक्ट है, इसको लिख लीजिए जीरो। चलिए इसको, इसमें जो पर, जो टर्म कॉमन हो रहा है उसको कॉमन कर लीजिए। तो यहाँ से टू कॉमन करिए, टू एस कॉमन कर लीजिए, तो क्या हो जाएगा, हमने यहाँ से टू एस कॉमन कर लिया तो हमारे पास यहाँ पर बचा क्या, टू एस, और यहाँ पे बचा माइनस वन। तो यहाँ से माइनस वन कॉमन कर लीजिए तो क्या हो जाएगा, two S minus one is equal to zero. तो यहाँ से टू एस माइनस वन है, यहाँ पे भी टू एस माइनस वन है, तो टू एस माइनस वन को कॉमन कर लीजिए, और उसके बाद हमारे पास क्या बच रहा है, two S minus one is equal to zero. अगर two S minus one is equal to zero है तो two S is equal to one और एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टू। इधर इसको भी सॉल्व करेंगे तो एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारे पास, वन अपॉइंट टू। यानी कि जो अल्फा है, अल्फा की वैल्यू क्या आ गई, वन अपॉइंट टू, और जो बीटा है, बीटा की वैल्यू क्या आ गई, वन अपॉइंट टू। अगर हम लोग इसकी तुलना, ये जो हमारे पास द्विघात बहुपद है ये हमारे पास द्विघात बहुपद है और इसकी तुलना अगर हम जनरल क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से कर दें, ऐसे चलिए इसकी तुलना कर दीजिए, four s square minus four s plus one की तुलना a x square plus b x plus c से करने पर क्या हो जाएगा, ए इज इक्वल टू हो जाएगा, देखिए ए है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पर ए है और यहाँ पर वेरिएबल तो एस है, तो एस स्क्वायर का कोफिशिएंट है क्या, फोर। तो यहाँ पे तो ये जनरल इक्वेशन है, हम लोग इससे तुलना कर रहे हैं। यहाँ पे वेरिएबल एस है, यहाँ पे एक्स है, तो इसको आप लोग a s square plus b s plus c से तुलना भी कर सकते हैं, जनरल इक्वेशन है। चलिए जनरल पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा four, b is equal to क्या हो जाएगा माइनस फोर और सी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा वन। अब हम लोग इसके जो शून्यांक है, शून्यांकों के, शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच करते हैं। शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच सत्यता की जांच करेंगे, ठीक है। तो मूलों का योगफल क्या हो जाएगा, शून्यांकों का योगफल लिखिए, शून्यांकों का योगफल, शून्यांक यही है अल्फा बीटा, तो alpha plus beta is equal to क्या हो जाएगा, alpha plus beta is equal to होता है हमारे पास माइनस बी अपॉन ए। तो अल्फा का वैल्यू क्या है वन अपॉन टू, बीटा का वैल्यू क्या है one upon two is equal to क्या हो जाएगा माइनस बी बाई ए। तो माइनस बी यानी कि minus minus of four upon में ए की बात करें तो ए इज इक्वल टू फोर है, तो एक बटे दो प्लस एक बटे दो क्या हो जाएगा वन, और यहाँ से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और प्लस फोर अपॉन फोर क्या हो जाएगा वन। चलिए अब हम लोग इसके शून्यांकों के गुणनफल को निकालते हैं। तो शून्यांकों का गुणनफल क्या हो जाएगा, Is equal to, तो शून्यांक क्या है, अल्फा बीटा है, तो अल्फा बीटा का गुणनफल अल्फा गुणे बीटा हो जाएगा, और ए होता है सी अपॉन ए, तो अल्फा की वैल्यू क्या है वन अपॉन टू, बीटा की वैल्यू क्या है वन अपॉन टू, और सी की वैल्यू क्या है यहाँ से रखिए वन, और ए क्या है फोर, तो यहाँ से क्या हो जाएगा one upon two into one upon two क्या हो जाएगा वन अपॉन फोर। इस तरीके से हमारे पास आ गया। स्थिति एक और दो से आपको क्या मिल रहा है कि ये जो दोनों स्थितियां हैं, दोनों स्थितियों में जो संबंध है परस्पर क्या है, सत्य है। संबंध क्या है, सत्य है। तो इस तरीके से हमने इसको भी सॉल्व किया।